ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालू अब 23 जून से 29 जून याने किन 7 दिनों में सोने के रत पर सवार होगी आपकी किस्मत आपकी तरक्की देख आपके दुस्वन आपसे जलेंगे अच्छा समय साबित होने वाला है जा दोस्तो इन 7 दिनों में आपको अनेक और पिरकार की बड़ी बड़ी खुसकवरियों की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों भी बड़ी खुसकवरियां कौन-कौनची है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक अवश्य बने रहें और अंत तक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि यह वीडियो आप के लिए बह भगवान श्री हरी विशनुजी के असिरवास से आपके लिए 23 जून से 29 जून यानिके 7 दिनों का यह महत पापूरा समय दोस्तो अब समय पून तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसनता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी छुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके अब की इस्तिती बन रही है इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्यूप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहु परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सभी प्रकार के रिस्तों में स खुसियां महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ति के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बढ़तें कोई नकारातमक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम क कुछ टानले की भी प्रबर्ती रहेगी विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाय के प्रती जादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बंते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकारातमक कमियों को दूर करके आप भैतरेन र दोस्तो साती सात कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भै हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके आप से निकल सकती हैं थोड़ा सावधान रहें शेयर शट्टा आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुक सकते हैं इ बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस संबंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताय भी प्राप्त होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का क जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी। जीवन के लिए अपने करोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है। परिशानिया उत्पन कर सकता है। दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं। आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे। नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मत परणाम हासिल होंगे। और करमचारियों के साथ संबंद मदूर बना कर रखें। जिस कारे को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा। इसलिए अपने कारे के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है। नोकरी पेशा व्यक्ती अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें। कारे छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे। तथा अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वाहन आप बखू भी करेंगे। नोकरी पेशा व्यक्ती अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रिकार का प्रियास ना करें। क्योंकि किसी प्रिकार की मान हाने के भी योग बन रहे हैं। कुछ नए व्यवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय बहुती आपको साबधानी बरतनी की आवश्चकता हैं। चरासी भी लापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती हैं। इस समय कार्रे के गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवश्चक हैं। प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी। तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी। नौकरी में अपने लक्षे को ट्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेगी। कार्य छेत्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे। तथा नए योजनाय बनेंगी। रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे। कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबवी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके लिए लाबकारी रहेगा। दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की। तो स्वास्त के द्रश्टी कौन से कफ और खासी की वज़े से गले में और छाती में सूजन महसूस होगी। लापरवाही बिल्कुल भी आप ना करें और उचित इलाज लें। साति सात अत्यादिक काम की वज़े से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी। समय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्चक है। साति सात अपने खान पान वर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें। तला हुआ भोजन आप ना करें। परेज करें। सुपाच्य भोजन करें।